paper 2 SST के लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आ चुका हूं। टॉपिक का नाम है राजा एवं उनके राज्य। इस टॉपिक से आपके एग्जाम में 20 प्रश्न पूछे जा चुके हैं। यह टॉपिक क्लास सेवंथ हिस्ट्री का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। इस टॉपिक से हर बार परीक्षा में बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं। आइएगा इस टॉपिक से पूछे गए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर प्रश्न दिखा देता हूँ। जैसे कि प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है कि दंती दुर्ग जिसने हृदय गर्भ नामक एक अनुष्ठान किया है, इस प्रकार से पूछा गया है। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हैं, कन्नौज पर लंबे समय तक त्रिपक्षीय संघर्ष किन तीन राजवंशों के बीच में चला था, इस प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि जो आपका यह टॉपिक है, इस टॉपिक में 7वीं शताब्दी की बात की जाएगी, जिसमें गुर्जर प्रतिहार हो गए, पाल हो गए, आपके चोल वंश हो गए, इन सभी राजवंशों की यहाँ पर चर्चा की जाएगी। अगला क्वेश्चन कैसा पूछा गया है कि 7वीं शताब्दी में बड़े भूस्वामी और योद्धा सरदार विभिन्न क्षेत्रों में किस काम से जाने जाते थे, ऐसे टाइप के क्वेश्चन एग्जामिनर ने आप लोगों से पूछे हैं। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, बेटी कर नगद की बजाय जबरन के रूप में लिया जाता था, किस राजवंश में लिया जाता था, चोल में, गुप्त में, पाल में या चालुक्य। आप यहाँ पर इन सभी क्वेश्चन को भी देख सकते हैं। आइएगा सबसे पहले मैं आपको इसकी थ्योरी कराता हूँ, उसी के साथ मैं आपको इन सभी क्वेश्चन को भी करवा दूंगा। लाइन टू लाइन मैं आपको दिखाऊंगा कि एग्जामिनर ने एनसीईआरटी पुस्तक की किस लाइन से यह क्वेश्चन उठाकर आप लोगों से पूछा था। आइएगा सबसे पहले थ्योरी को खत्म करते हैं। टॉपिक यहाँ पर आ चुका है राजा और उनके राज्य। इस टॉपिक में मुख्य तौर पर 7वीं शताब्दी से लेकर 12वीं शताब्दी के मध्य में उदय होने वाले प्रमुख राजवंशों का अध्ययन यहाँ पर किया जाएगा। 7वीं शताब्दी के बाद कई राजवंशों का उदय हुआ है। मानचित्र एक में यहाँ पर दर्शाया गया है। यह मानचित्र आपके एग्जाम के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि मानचित्र से भी यहाँ पर क्वेश्चन बन सकता है। कैसे बनेगा? उत्तर भारत में उदय होने वाले 7वीं शताब्दी में राजवंशों के नाम यहाँ पर बताइएगा, ऐसे बनेगा। दक्षिण भारत में भी बन सकता है, उत्तर पूरब सभी दिशाओं से भी बन सकता है, इसीलिए महत्वपूर्ण है। आइएगा मैं आपको यहाँ पर सभी चीजें समझा देता हूँ। अगर क्वेश्चन आपसे बने उत्तर भारत का, उत्तर भारत में 7वीं शताब्दी के बीच में उदय होने वाला प्रमुख राजवंश कौन सा था, ठीक है, तो आपके चौहान याद रखिएगा, गुर्जर प्रतिहार, परमार, चंदेल, ये राजवंश आपके उत्तर भारत के प्रमुख रूप से उदय हुए थे 7वीं शताब्दी से लेकर 12वीं शताब्दी के बीच में। अगर पूरब में आपसे पूछा जाए पूरब से, तो पाल आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा।
और यहाँ पर दक्षिण भारत में आपका राष्ट्रकूट हो जाएगा और आपके चोल हो जाएंगे, चेर हो जाएंगे और पांड्य जैसे राजवंशों का यहाँ पर उदय हुआ था। आइएगा आगे मैं आप लोगों को यहाँ पर सम अब यहाँ पर बात करेंगे नए राजवंशों का उदय। सातवीं सदी आते आते उपमहाद्वीप के विभिन्न भागों में बड़े भूस्वामी और योद्धा सरदार अस्तित्व में आ चुके थे। राजा लोग प्रायः उन्हें अपने मातहत या सामंत के रूप में मान्यता देते थे। उनसे उम्मीद की जाती थी कि वे राजा के लिए उपहार लाएं, उन्हें दरबार में हाजिरी लगाएं, उन्हें सैन्य सहायता प्रदान करें। अधिक सत्ता और संपदा हासिल करने पर अपने आप को जो सामंत लोग थे वो महासामंत और महामंडलेश्वर घोषित कर लिया करते थे। यहाँ पर मुख्य रूप से निष्कर्ष क्या निकल कर आया है वो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। और इन्हीं लाइनों से एग्जामिनर ने आप लोगों से एक क्वेश्चन भी पूछा है, क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं जो आपके सातवीं शताब्दी में बड़े भूस्वामी और योद्धा सरदार अस्तित्व में आ चुके थे, राजा इनको क्या कहता था? मातहत कहता या सामंत के रूप में इनको मान्यता देता था। ये लाइन आपके लिए महत्वपूर्ण है। और आगे बताया गया है ये लोग जो थे ये राजा के लिए उपहार लाया करते थे, दरबार में हाजिरी भी लगाया करते थे और सैन्य सहायता भी राजाओं को प्रदान किया करते थे। और ये अपने आप को जो सामंत या बड़े भूस्वामी थे ये अपने आप को महासामंत भी घोषित कर लेते थे खुद से और महामंडलेश्वर भी खुद से ही घोषित कर लिया करते थे। बात आपको इतनी समझ में आ चुकी होगी। आइएगा सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन करवाता हूँ। क्वेश्चन एग्जाम में इस प्रकार से पूछा गया है, सातवीं शताब्दी में बड़े भूस्वामी और योद्धा सरदार विभिन्न क्षेत्रों में किस नाम से जाने जाते थे? राइट जवाब यहाँ पर महासामंत होगा, अमात्य होगा, महामात्य होगा या सामंत होगा। मैंने आपको बताया जो राजा लोग थे वे बड़े भूस्वामी और योद्धाओं को किस नाम से जानते थे? सामंत के नाम से या महामत के नाम से, ठीक है। तो सामंत यहाँ पर राइट जवाब होगा। और महा महासामंत या महामांडलेश्वर की बात करूं, ये खुद को घोषित कर लिया करते थे सामंत लोग, ठीक है। राइट जवाब यहाँ पर आपका ऑप्शन फोर हो जाएगा। आगे यहाँ पर बताया गया है कि इस तरह का एक उदाहरण भी दक्कन में राष्ट्रकूटों का था। शुरुआत में वे कर्नाटक के चालुक्य राजाओं के अधीनस्थ थे। यहाँ पर महत्वपूर्ण लाइन आपके एग्जाम के लिए दी गई है और इसी लाइन से भी एग्जामिनर ने आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है और यहाँ से भी एग्जामिनर ने आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है। तो यह चैप्टर बहुत महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के लिए। इस वीडियो को आप पूरा का पूरा जरूर देखिएगा। आठवीं सदी के मध्य में एक राष्ट्रकूट प्रधान दंती दुर्ग ने अपने चालुक्य स्वामी की अधीनता से इनकार कर दिया, उसे हराया। हिरण्यगर्भ यानी कि सोने का गर्भ नामक एक अनुष्ठान किया। जब यह अनुष्ठान ब्राह्मणों की सहायता से संपन्न किया जाता था तो यह माना जाता था कि इसके याजक जन्मा क्षत्रिय ना होते हुए भी क्षत्रिय के रूप में दोबारा क्षत्रियत्व प्राप्त कर लेगा। महत्वपूर्ण लाइन है आपके एग्जाम के लिए यह लाइन। यहीं से एग्जामिनर ने क्वेश्चन भी पूछा है, मैं आपको क्वेश्चन भी अभी यहाँ पर दिखाऊंगा एक बार और यहाँ पर आप सभी लोग इसको समझने का प्रयास कीजिएगा। ठीक है, जो आपका दंती दुर्ग था इसने कौन सा अनुष्ठान किया? इसने आपका हिरण्यगर्भ नामक अनुष्ठान किया था। अपने चालुक्य स्वामी की अधीनता से इनकार कर दिया था और उसे हरा भी दिया था और चालुक्य का यह राजा बन गया था दंती दुर्ग, जो कि राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक पूछा जा सकता है एग्जाम में। राष्ट्रकूट जो वंश था उसका संस्थापक कौन था? वो संस्थापक आपका दंती दुर्ग ही था। ठीक है, तो आइएगा सबसे पहले मैं आपको यहाँ से क्वेश्चन को करवाता हूँ। क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऐसे पूछा गया, दांती दुर्ग जिसने हिरण्यगर्भ नामक एक अनुष्ठान किया था वह था चोल राजा, प्रतिहार राजा, राष्ट्रकूट प्रधान या पल्लव प्रधान। मैंने आपको बताया वो आपका था राष्ट्रकूट प्रधान। दंती दुर्ग ने राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी। आप यहाँ पर देख सकते हैं एग्जामिनर एग्जाम में किस प्रकार से क्वेश्चन आपसे पूछता है। आगे यहाँ पर बात की गई है, कुछ अन्य उदाहरण से भी यहाँ पर बात की गई है। कुछ अन्य उदाहरणों में उद्यमी परिवारों में पुरुषों ने अपनी राजशाही कायम करने के लिए सैन्य कौशल का इस्तेमाल किया। मिसाल के तौर पर कदम्ब, मयूर शरणम और गुर्जर प्रतिहार हरिश्चंद्र ब्राह्मण थे, जिन्होंने अपने परंपरागत पेशे को छोड़कर शस्त्र अपना लिया था। क्रमशः कर्नाटक, राजस्थान को मतलब कि वहां पर इन्होंने राज्य सफलतापूर्वक किया था। यहाँ पर एक चीज निष्कर्ष सामने निकल कर आ चुकी है दंती दुर्ग के बारे में, जिसने आपका हिरण्यगर्भ यानी कि सोने के गर्भ नाम से एक अनुष्ठान किया था। ये आपके उदाहरण दिए गए। जो आपका दंती दुर्ग था ये क्षत्रिय नहीं था। कैसा नहीं था? ये क्षत्रिय नहीं था और इसने हिरण्यगर्भ नामक यज्ञ करवा लिया, उसके बाद ये क्षत्रिय कहलाने लगा। यानी कि ये जन्म से क्षत्रिय नहीं था, यज्ञ करवाया यानी कि अनुष्ठान करवाया, उसके पश्चात ही इसने अपना क्षत्रियत्व प्राप्त कर लिया। यहाँ पर दिया गया दोबारा क्षत्रियत्व प्राप्त कर लेगा। ठीक है, तो ये लाइन आपके लिए महत्वपूर्ण है। यहाँ पर भी आपको एक चित्र दिखाया गया है, ये चित्र आपकी एलोरा का भित्ति चित्र दिखाया गया, बड़ा ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से भी एग्जामिनर ने क्वेश्चन आपसे पूछा है। ठीक है, तो लाइन यहाँ पर आपकी दी गई बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ पर आप आईएमपी यहाँ पर मैंने पहले ही लिख दिया है क्योंकि महत्वपूर्ण है। एलोरा की गुफा का भित्ति चित्र जिसमें विष्णु को नरसिंह अर्थात पुरुष सिंह के रूप में दिखलाया गया, यह कृति राष्ट्रकूट काल की है। एग्जामिनर ने क्वेश्चन पूछा कि एलोरा की भित्ति चित्र में जिसमें विष्णु को नरसिंह यानी कि पुरुष रूप के में दिखाया गया है, यह किस काल की कृति है? तो राष्ट्रकूट काल की कृति है। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन करवाता हूँ।
क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस प्रकार से आया था, एलोरा की गुफा का भित्ति चित्र जिसमें विष्णु को नरसिंह अर्थात पुरुष सिंह के रूप में दिखाया गया है, यह किस काल की कृति है? आप यहाँ पर प्रूफ के तौर पर देख सकते हैं किस प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। मैं आपको क्या बताता हूँ, मैं आपको बिल्कुल ऑथेंटिक चीज़ें बताता हूँ, वही पढ़ाता हूँ जो आपके एग्जाम में आ जाए, बिल्कुल आ जाए। अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि SST की पूरी की पूरी तैयारी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, पेडागोजी सभी को यहाँ पर ख़त्म किया जाता है बिल्कुल फ्री में। तो यहाँ पर राइट जवाब कौन सा होगा? यहाँ पर हो जाएगा आपका राष्ट्रकूट काल की आपकी प्रति है, जिसमें आपके विष्णु नरसिंह को पुरुष के रूप में दिखाया गया है। आपको चित्र भी मैंने वहां पर दिखाया था, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसी लाइन से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आइए मैं आपको आगे यहाँ पर ले चलता हूँ। आगे यहाँ पर बात की गई है राज्यों में प्रशासन की, बड़ा ही महत्वपूर्ण है राज्यों में प्रशासन। इन नए राजाओं में से कईयों ने महाराज धीराज यानी कि राजाओं के राजा, त्रिभुवन चक्रवर्तिन यानी कि तीन भुवनों का स्वामी और इसी तरह की अन्य भारी भरकम उपाधियां धारण की थीं। तो इस काल के दौरान अनेक राजाओं ने महाराज धीराज की उपाधि धारण की, त्रिभुवन चक्रवर्तिन की उपाधि धारण की और अनेक प्रकार की उपाधियां धारण करते थे राजा लोग। आगे यहाँ पर बात की गई, लेकिन इस तरह के दावों के बावजूद वे अपने सामंतों, सामंत का मतलब क्या होता है? बड़े भूस्वामी। क्या मतलब होता है? बड़े जो भूस्वामी हैं आपके या जो सरदार योद्धा हैं उनको ये सामंत कहते हैं। आगे बताया गया है उनके साथ ही साथ किसान हो गए, सामंत के साथ किसान हो गए, व्यापारी हो गए, ब्राह्मणों के संगठनों के साथ अपनी सत्ता की साझेदारी किया करते थे। आगे आओ, मैं आगे यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों को। यहाँ पर एक लाइन आपकी दी गई है, वो बड़ी ही महत्वपूर्ण है, यहाँ से क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। यहाँ पर मैंने पहले ही से लिख दिया है इंपॉर्टेंट, इसलिए इंपॉर्टेंट है। तमिलनाडु में शासन करने वाले चोल वंश के अभिलेखों में विभिन्न किस्म के करों के लिए 400 से ज़्यादा सूचक शब्द मिलते हैं। सबसे अधिक उल्लिखित कर है बेट्टी कर, बड़ा ही महत्वपूर्ण है। कौन सा कर? बेट्टी कर। एक बार फिर मैं रिपीट कर देता हूं, बेट्टी कर जो नगद की बजाय जबरन श्रम के रूप में लिया जाता था, यानी जबरन श्रम और कदमाई यानी भूराजस्व थे। बड़ा ही महत्वपूर्ण है, बस आपको इतना ही यहाँ पर समझना था। मकान पर साजन डालने पर लगने वाला कर, खजूर या ताड़ के पेड़ पर चढ़ने के लिए सीढ़ियों के लिए इस्तेमाल करने वाला कर, पारिवारिक संपत्ति का उत्तराधिकारी हासिल करने के लिए लगने वाला कर इत्यादि का भी उल्लेख यहाँ पर मिलता है। तो आप लोगों ने इस चीज को पढ़कर या सुनकर क्या समझा, मैं फिर आपको बताता हूँ। ये बात की जा रही है चोल वंश की। कहाँ की बात की जा रही है? तमिलनाडु के चोल वंश में बेट्टी कर लागू किया जाता था। बेट्टी कर क्या था? नगद की बजाय जबरन श्रम करवाया जाता, जबरदस्ती मजदूरी करवाई जाती थी। इसका मतलब यही है। ये मकान की साजन पर भी डाला गया कर होता है। खजूर या ताड़ के पेड़ पर चढ़ो, सीढ़ियों का इस्तेमाल करोगे, उसके लिए भी आपको कर देना पड़ेगा, ठीक है। तो चोल वंश में आपका एक बेटी कर है जो बड़ा ही फेमस और प्रसिद्ध है। आइएगा क्वेश्चन एग्जामिनर ने किस प्रकार पूछा, सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन करवाता हूं। क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस प्रकार से पूछा गया है, निम्नलिखित राजवंशों में किसके समय बेटी कर नगद के बजाय जबरन श्रम के रूप में लिया जाता था। वही बात आ गई जो मैंने आपको अभी समझाई थी। कौन सा जवाब यहाँ पर होगा? चोल वंश। चोल वंश के दौरान बेटी कर लिया जाता था। यह कर ताड़ के पेड़ पर चढ़ो, उसके लिए भी आपको देना पड़ता था। पारिवारिक संपत्ति को हासिल करने के लिए भी आपको देना पड़ता था। राइट जवाब यहाँ पर चोल वंश की यहाँ पर बात की गई। जो बेटी कर है वो नगद के बजाय जबरन लोगों से वसूला जाता था चोल वंश में। आगे यहाँ पर बात की गई है, इन सभी राज्यों में उत्पादकों अर्थात किसान, पशुपालकों, कारीगरों से संसाधन इकट्ठे किए जाते थे। इनको अक्सर अपने उत्पादों का एक हिस्सा त्यागने के लिए मनाया या बाध्य किया जाता था। कभी-कभी इस हिस्सों को लगान मानकर कर वसूला जाता था, क्योंकि प्राप्त करने वाला भूस्वामी होने का दावा करता था। राजस्व व्यापारियों से भी लिया जाता था। जो आपके सामंत लोग थे या बड़े भूस्वामी लोग थे, ठीक है, वो जो लोग हैं, किसान हैं, उनसे भी कर वसूलते थे। पशुपालकों से, कारीगरों से, इन सभी लोगों से, व्यापारियों से भी ये लोग कर वसूल वसूला करते थे। कर कर को किस रूप में ये प्रयोग करते थे, बात यहाँ पर की गई। ये संसाधन राजा की व्यवस्था या वित्तीय आधार बनते थे। जो आपके सामंत लोग थे, बड़े भूस्वामी थे या सरदार लोग थे, वो किसानों किसानों से भी वसूला करते थे, व्यापारी, पशुपालकों, यानी कि सभी लोगों से वो कर वसूला करते थे। कर का इस्तेमाल मंदिरों में किया जाता था, दुर्गों के निर्माण में भी इसका इस्तेमाल किया जाता था, संसाधन उन युद्धों को लड़ने में भी इसका इस्तेमाल किया जाता था। लूट की शक्ल में धन मिलने की तथा जमीन और व्यापारिक मार्गों के प्रयोग की संभावना संभावनाएं भी बना करती थी। यही कर जो बड़े भूस्वामी लोगों से वसूला करते थे। आप लोगों ने यहाँ पर समझ लिया होगा। आगे बात की गई, राजस्व वसूली के लिए पदाधिकारियों की नियुक्ति सामान्यतः प्रभावशाली परिवारों के बीच ही की जाती थी, प्रायः वंशानुगत होती थी। बड़ा ही महत्वपूर्ण है क्वेश्चन आपकी एग्जाम में बनेगा। जो आपके सातवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में जो दक्षिण भारत में आपका कर वसूला जाता था, ठीक है, कर वसूला जाता था, वो वसूलने वाले जो लोग हुआ करते थे वो कैसे हुआ करते थे, वंशानुगत होंगे। किसी का पिता कर वसूलता है तो उसका बेटा वसूलेगा, फिर उसका बेटा, फिर उसका बेटा, इसी क्रम में है वंशानुगत जो क्रम है वो चलता ही चला जाएगा राजस्व वसूली के संदर्भ में। आगे आइए, आगे यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण चीजें यहाँ पर बताई गई हैं। परिस्थितियां और भूमि अनुदान।
परिस्थितियों में ऐसे ब्यौरे होते हैं जो शब्दशः सत्य भी नहीं हो सकते हैं, लेकिन ये परिस्थितियां हमें बताती हैं शासक खुद को कैसा दर्शाना चाहते थे। मिसाल के लिए सूरवीर विजयी योद्धा के रूप में ये विद्वान ब्राह्मणों द्वारा रची गई थी, जो अक्सर प्रशासन में मदद करते थे। कौन? परिस्थितियां या भूमिदान की जो लेख या पत्रिका है उनकी यहाँ पर बात की गई। ये हमेशा किसी चीज को सत्य नहीं दर्शाती थी, ये राजाओं के बारे में बताती थी। यहाँ पर महत्वपूर्ण लाइनें आपके एग्जाम के लिए दी गई हैं। बारहवीं शताब्दी में एक बृहद संस्कृत काव्य की रचना की गई थी, जिसमें कश्मीर पर शासन करने वाले राजाओं का इतिहास दर्ज है। इसे कल्हण नामक एक रचनाकार द्वारा रचा गया। कल्हण ने अपना वृतांत लिखने के लिए शिलालेखों, दस्तावेजों, प्रत्यक्षदर्शियों के वर्णनों और पहले के इतिहास समेत अनेक तरह के स्रोतों का इस्तेमाल किया। परिस्थितियों के लेखनों से भिन्न है। वह अक्सर शासकों, उनकी नीतियों के बारे में आलोचनात्मक रूप दिखलाता है। इसलिए बारहवीं सदी के लिए यह असाधारण ग्रंथ था। किस ग्रंथ की यहाँ पर बात की जा रही है मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा, ठीक है। एक एक चीज मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ बिल्कुल सरल शब्दों में। कल्हण, कल्हण एक आपका ब्राह्मण था जो कि इतिहासकार था। कौन था? आपका एक इतिहासकार था कल्हण, बारहवीं शताब्दी का। कब का? बारहवीं शताब्दी का एक इतिहासकार था जिसने राजतरंगिणी, कौन सी पुस्तक? राजतरंगिणी, राजतरंगिणी जो है आपकी पुस्तक, वो पुस्तक लिखी थी जिसमें आपकी कश्मीर के राजाओं का यहाँ पर वर्णन मिलता है बारहवीं शताब्दी का। यानी कि जो कल्हण था उसने सिर्फ कश्मीर के बारे में ही अपने वृतांत लिखे हैं। किस पुस्तक में? राजतरंगिणी। राजतरंगिणी याद रखिएगा, बड़ी ही महत्वपूर्ण है इसकी पुस्तक, कल्हण की पुस्तक। आगे यहाँ पर बताया गया है धन के लिए युद्ध। जो राजा लोग थे वो धन के लिए भी युद्ध किया करते थे। आपने गौर किया होगा इनमें से प्रत्येक शासक राजवंश का आधार कोई क्षेत्र विशेष था। वे दूसरे क्षेत्रों पर भी नियंत्रण करने का प्रयास करते थे। एक विशेष रूप से वांछनीय क्षेत्र था गंगा घाटी में कन्नौज नगर। कन्नौज नगर जो कि अत्यंत महत्वपूर्ण नगर था इतिहास की दृष्टि से। आइएगा इस पर मैं आप लोगों को यहाँ पर बात बताता हूँ। गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल वंशों के शासक सदियों तक कन्नौज के ऊपर नियंत्रण को लेकर आपस में लड़ते रहते थे। Most of the important line आपके एग्जाम के लिए यहाँ पर दी गई है। इस लाइन से एग्जाम में कम से कम दो से तीन बार एग्जामिनर ने क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है, ठीक है। कन्नौज पर नियंत्रण कौन-कौन करना चाहता था?
गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और आपके पाल वंश, ये तीन ऐसे वंश हैं जो कि कन्नौज को अपना बनाना चाहते थे, नियंत्रण करना चाहते थे। गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल, बड़ा ही मतलब कि यहाँ पर बड़ी ही महत्वपूर्ण ये लाइनें यहाँ पर दी गई। आगे बात की गई है, चूंकि इस लंबी लड़ाई में तीन पक्ष थे, पहला पक्ष गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल, ये तीन पक्ष थे, इसलिए इतिहासकारों ने प्रायः इनकी चर्चा त्रिपक्षीय जो संघर्ष के रूप में की है। आइएगा मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन दिखाता हूँ। क्वेश्चन एग्जाम में इस प्रकार से पूछा गया है, कन्नौज पर लंबे समय तक त्रिपक्षीय संघर्ष किन तीन राजवंशों के बीच में चला? वही आ चुका है यहाँ पर क्वेश्चन जिसको मैंने अभी आपको यहाँ पर समझाया था। गुर्जर प्रतिहार, पाल और चोल। चोल क्या इसमें शामिल था बताइएगा? चोल इसमें शामिल नहीं था। राष्ट्रकूट, चोल, पाल, क्या चोल इसमें शामिल था आपका? नहीं था शामिल। पाल, राष्ट्रकूट और गुर्जर प्रतिहार आपके इसमें शामिल थे। ऑप्शन फोर यहाँ पर राइट इसका जवाब यहाँ पर हो जाएगा। आप लोगों ने यहाँ पर देखा कि क्वेश्चन एग्जाम में कैसे पूछा जाता है। आगे यहाँ पर बताया गया है, शासकों ने बड़े मंदिरों का निर्माण करवा दिया अपनी सत्ता और संसाधनों का प्रदर्शन दिखाने के लिए। इसलिए जब वे एक दूसरे के राज्यों पर आक्रमण करते थे तो मंदिरों को भी अपना निशाना बनाते थे, जो कभी-कभी बहुत अधिक संपन्न होते थे। जो शासक लोग हुआ करते थे वो मंदिर का निर्माण इसलिए करते थे क्योंकि अपना दबदबा दिखाने के लिए, और जब युद्ध होता था तब मंदिरों को भी निशाना बनाया जाता था, ठीक है। इसलिए जो मंदिर हुआ करते थे वो बहुत संपन्न होते थे, धन उसमें इकट्ठा किया जाता था आपके मंदिर में उस काल के दौरान। आगे यहाँ पर बात की गई है उसी से संबंधित, अफगानिस्तान के एक गजनी का एक महमूद गजनवी था, ऐसा ही एक शासक है, उसने धार्मिक पूर्वाग्रह से प्रेरित हो उपमहाद्वीप पर सत्रह बार आक्रमण किया। जो आपका अफगानिस्तान का महमूद गजनी था उसने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? भारत पर उसने सत्रह बार आक्रमण किया था। एक हजार से एक हजार पच्चीस, एक हजार पच्चीस में उसने सोमनाथ मंदिर, याद रखिएगा जो आपका सोमनाथ मंदिर गुजरात में है, इसको उसने लूटा था। बीस लाख की दीनार ये लूट कर ले गया था। बहुत महत्वपूर्ण है ये आपका हमला, ठीक है। यहाँ पर बात की गई है हमला उसने किया, उसका निशाना थे संपन्न मंदिर, जिसमें गुजरात का सोमनाथ मंदिर शामिल है। महमूद को धन उठा ले गया, उसका बहुत बड़ा हिस्सा गजनी में एक वैभवशाली राजधानी के निर्माण में खर्च हुआ। महत्वपूर्ण लाइन है। आगे यहाँ पर बात की गई है, युद्ध करने वाले दूसरे राजाओं में चाहमान भी थे। चाहमान का मतलब है चौहान, जिसमें आपका पृथ्वीराज चौहान, जो कि चौहान वंश का सबसे अधिक प्रतापी राजा माना जाता है।
जो बाद में चौहान के रूप में जाने गए। वे दिल्ली और अजमेर के आसपास के क्षेत्र पर शासन करते थे। क्वेश्चन बनेगा, दिल्ली और अजमेर के आसपास शासन करने वाला वंश कौन सा था? जवाब आपका होना चाहिए चौहान राजवंश था। आगे यहाँ पर बात की गई है, उन्होंने पश्चिम और पूरब की ओर अपने नियंत्रण क्षेत्र का विस्तार करना चाहा, जहां उन्हें गुजरात के चालुक्यों और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गढ़वालों से टक्कर लेनी पड़ी। चहमान शासक जो पृथ्वीराज तृतीय था, ग्यारह सौ अड़सठ से लेकर ग्यारह सौ बानवे, जिसने सुल्तान मोहम्मद गौरी नामक अफगान शासक को ग्यारह सौ इक्यानवे में हराया और लेकिन दूसरे साल ग्यारह सौ बानवे में खुद ही उससे हार चुका था। कौन? पृथ्वीराज चौहान। यहाँ पर आप लोगों ने क्या क्या समझा, निष्कर्ष क्या निकला इसको समझाने के पश्चात, वो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। ठीक है, जो चौहान आपका वंश था वो दिल्ली और अजमेर के आसपास का एक वंश था। ठीक है, और इसने युद्ध करना चाहा गुजरात के चालुक्यों से और पश्चिम के उत्तर प्रदेश गढ़वालों से, और उसके पश्चात ग्यारह सौ इक्यानवे और, और बानवे में एक महत्वपूर्ण आपके युद्ध हुए थे। कौन सा युद्ध? पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में ग्यारह सौ इक्यानवे का युद्ध किस नाम से जाना जाता है? किस नाम से आपका जाना जाता है? तराइन का युद्ध। किसका युद्ध? तराइन का युद्ध। तराइन का प्रथम युद्ध और तराइन का दूसरा युद्ध आपका हुआ था। दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज चौहान हारे थे और पहले में ये जीते थे। अब यहाँ पर बात करेंगे चोल वंश की। आखिर चोल वंश जो है वो सत्ता में कैसे आया, इसका उदय कैसे हुआ, इसके पीछे का जो रहस्य है वो क्या है, वो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। कावेरी डेल्टा में मुटरियार नाम से एक प्रसिद्ध एक छोटे से मुखिया परिवार की सत्ता थी। वे कांचीपुरम के पल्लव राजाओं के मातहत थे। मातहत का मतलब होता है बड़े भूस्वामी। उरैयार के चोल वंशीय प्राचीन मुखिया परिवार के विजयालय ने नौवीं सदी के मध्य में मुटरियारों को हराकर इस डेल्टा पर कब्जा जमाया। उसने वहां तंजावुर शहर और निशुंभसूदनी देवी का मंदिर बनवाया। बड़ी महत्वपूर्ण लाइन है यहाँ पर। तंजावुर शहर को किसने बनवाया और निशुंभसूदनी देवी मंदिर को किसने बनवाया था? किसने बनवाया था? आपका ये महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के लिए। ये आपके चोल वंशीय उरैयार के चोल वंशीय प्राचीन मुखिया के विजयालय ने ये सब बनवाया था। किसने? विजयालय नाम के एक व्यक्ति ने निशुंभसूदनी और तंजावुर शहर को बसाया था। बड़ा ही महत्वपूर्ण है विजयालय। ठीक है, तो आप लोग यहाँ पर इसको गौर से सुनिएगा और समझते हुए चलिएगा। आगे आइए, आगे मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। यहाँ पर ये आपके दक्षिण भारत का मानचित्र यहाँ पर दर्शाया गया है। उदयपुर और तंजावुर, ठीक है, तंजावुर और उदयपुर। तंजावुर शहर को किसने बसाया था? आपके विजयालय ने बसाया था, जो कि चोल वंश का एक कह सकते हो, मुखिया या राजा इसको बोल सकते हो। आगे मैं आपको यहाँ पर और चीजें यहाँ पर आपको बताता हूँ। विजयालय के उत्तराधिकारियों ने पड़ोसी इलाकों को भी जीता और उसका राज अपने क्षेत्रफल तथा शक्ति दोनों के रूप में बढ़ता गया। दक्षिण और उत्तर के पांड्यन और पल्लव के इलाके इस राज्य का हिस्सा बना लिए गए। राजराज प्रथम जो सबसे शक्तिशाली चोल शासक माना जाता है, बड़ी महत्वपूर्ण लाइन है एग्जाम के लिए। क्वेश्चन बनेगा कि चोल वंश का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? तो राजराज प्रथम था, जिसने 985 में राजा बना और उसी ने इसमें ज्यादातर क्षेत्रों पर अपने नियंत्रण का विस्तार किया। उसने साम्राज्य के प्रशासन का भी पुनर्गठन किया। आगे बात की गई है, राजराज के पुत्र राजेंद्र प्रथम ने उसकी नीतियों को जारी रखा। उसने गंगा घाटी, श्रीलंका, दक्षिण पूर्व एशिया के देशों पर भी हमला किया। किसने? राजेंद्र प्रथम ने। बड़ा महत्वपूर्ण है यहाँ पर, जो कि राजराज का बेटा था राजेंद्र प्रथम, उसने दक्षिण एशिया में हमला किया, गंगा घाटी में हमला किया, श्रीलंका में हमला किया। बड़ा ही महत्वपूर्ण। इन अभियानों के लिए उसने एक जल सेना भी बनाई। जल सेना अभियानों के लिए किसने बनाई? राजेंद्र प्रथम ने बनाई। आगे मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, भव्य मंदिर और कांस्य मूर्ति कला। यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में भर भर के पूछे जाते हैं। राजराज और राजेंद्र प्रथम द्वारा बनाए गए तंजावुर और गंगई कोंड चोलपुरम बड़ा महत्वपूर्ण है के बड़े मंदिर स्थापत्य और मूर्ति कला की दृष्टि से एक चमत्कार है। महत्वपूर्ण लाइन है आपके एग्जाम के लिए। क्वेश्चन बनेगा तंजावुर और गंगई कोंड चोलपुरम जो बड़े मंदिर हैं इनका निर्माण किसने करवाया? राजराज और राजेंद्र प्रथम द्वारा बनवाए गए, जो कि बाप बेटे थे। बड़ी महत्वपूर्ण है लाइन एग्जाम के लिए। आगे यहाँ पर बताया गया है, चोल मंदिर अक्सर अपने आसपास विकसित होने वाली बस्तियों के केंद्र बन गए। ये शिल्प उत्पादन के केंद्र थे। ये मंदिर शासकों और अन्य लोगों द्वारा दी गई भूमि से संपन्न हो गए। इस भूमि की उपज उन सारे विशेषज्ञों का निर्वाह करने में खर्च होती थी जो मंदिर के आसपास रहते और उनके लिए काम करते थे। पुरोहित, मालाकार, बावर्ची, मेहतर, संगीतकार, नर्तक इत्यादि। दूसरे शब्दों में मंदिर सिर्फ पूजा आराधना के स्थान नहीं थे, बल्कि वे आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र भी थे। मंदिर के साथ जुड़े हुए शिल्पों में सबसे विशिष्ट कांस्य प्रतिमाएं बनाने का काम था। चोल कांस्य प्रतिमाएं संसार की सबसे उत्कृष्ट कांस्य प्रतिमाओं में गिनी जाती हैं।
आप लोगों को जो मैंने यहाँ पर लाइन आपको बताई है ये बड़ी महत्वपूर्ण है। एग्जाम में क्वेश्चन तीन चार बार इन लाइनों से पूछा गया है। सबसे महत्वपूर्ण जो लाइन है यहाँ पर, मंदिर जो थे चोल साम्राज्य के, वो सिर्फ पूजा आराधना के लिए नहीं थे, बल्कि आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक के जीवन के केंद्र बिंदु थे। बड़ी महत्वपूर्ण लाइन है जिसको मैंने यहाँ पर हाईलाइट कर दिया है। इस लाइन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। और ये शिल्प उत्पादन के केंद्र भी थे। जो चोल मंदिर थे ये अपने आसपास विकसित होने वाली बस्तियों के केंद्र बन गए। ठीक है, तो केंद्र बन गए थे, ये बड़ी महत्वपूर्ण है। और दूसरी महत्वपूर्ण लाइन है कांस्य प्रतिमाएं बनाने का काम, कांस्य प्रतिमाएं बनाने का काम। आइए अब मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन करवाता हूँ। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि चोल मंदिर के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। चोल मंदिर प्रायः अपने आसपास विकसित होने वाली केवल ग्रामीण बस्तियों के केंद्र बन गए। यहाँ पर केवल शब्द जोड़ दिया गया है, इसलिए कथन यहाँ पर गलत हो चुका है। जनसाधारण द्वारा दी गई भूमि से चोल मंदिर संपन्न हो गए, यानी कि सभी जो लोग यहाँ पर भूमि दिया करते थे उन सभी का यहाँ पर महत्व होता था। आगे यहाँ पर बात की गई चोल मंदिर आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र थे, यही यहाँ पर राइट इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा। चोल जो मंदिर थे वो आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र थे, ना कि केवल पूजा और आधार आराधना के लिए ही थे। यहाँ पर ये जवाब यहाँ पर ऑप्शन जो थर्ड है वो राइट हो जाएगा। लौह प्रतिमाओं का इसमें प्रयोग नहीं हुआ है, जबकि कांस्य प्रतिमाओं का यहाँ पर प्रयोग हुआ है। एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है। अगला क्वेश्चन भी यहीं से आपसे पूछा गया था कि कथन और कथन के रूप में चोल मंदिर धार्मिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक के जीवन केंद्र हैं, बिल्कुल राइट हो जाएगा। चोल कांस्य प्रतिमाएं देवी देवताओं की थी और कुछ प्रतिमाएं भक्तों की भी थी, बिल्कुल राइट हो जाएंगे। दोनों कथन यहाँ पर आपके कैसे होंगे, सही यहाँ पर बिल्कुल हो जाएंगे। ठीक है, दोनों सही हो जाएंगे और सही इसकी पुष्टि भी यहाँ पर करते हैं। आगे यहाँ पर बताया गया है, आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा, ज़्यादातर प्रतिमाएं तो देवी देवताओं की होती थी, लेकिन कुछ प्रतिमाएं भक्तों के द्वारा भी बनाई गई होती थी। मैंने अभी आप लोगों को दो क्वेश्चन इसी स्टेटमेंट से करा दिए, जो कि हूबहू बिल्कुल यहीं से उठा लिए गए थे डायरेक्ट। अब बात करेंगे कृषि और सिंचाई की। किसकी? कृषि और सिंचाई की। चोलों की कई उपलब्धियों में कृषि में हुए नए विकासों के माध्यम से संभव हुई है। कावेरी नदी बंगाल की खाड़ी में मिलने से पहले छोटी-छोटी शाखाओं में बट जाती है। ये शाखाएं बार-बार पानी उलीचती हैं, जिनसे किनारों पर उपजाऊ मिट्टी जमा हो, होती रहती है। शाखाओं का पानी कृषि, विशेष रूप से चावल की खेती के लिए आवश्यक आर्द्रता भी मुहैया कराता है। आगे बताया गया है, आप यहाँ पर समझिएगा, जो चोल राज्य है, जो कावेरी नदी का डेल्टा है, वहाँ पर क्या किसकी जो फसल की जाती थी मुख्य तौर पर, वो चावल की फसल वहाँ पर की जाती थी। हालांकि तमिलनाडु के दूसरे हिस्सों में कृषि पहले ही विकसित हो चुकी थी, मगर पांचवी या छठी सदी में आकर इस इलाके में बड़े पैमाने पर खेती शुरू हो गई। कुछ इलाकों में जंगलों को साफ किया जाने लगा और कुछ दूसरे इलाकों में जमीन को समतल किया जाने लगा। डेल्टा क्षेत्रों में बाढ़ को रोकने के लिए तटबंध बनाए जाने लगे, पानी को खेतों तक ले जाने के लिए नहरों का निर्माण किया जाने लगा और कई क्षेत्रों में साल में दो बार फसलें उगाई जाने लगीं। ठीक है, आपके लिए जो यहाँ पर नहरें थीं तमिलनाडु में, उन नहरों का भी निर्माण कराया राजाओं ने सिंचाई के लिए, और कई जगहों पर फसलों की सिंचाई कृत्रिम रूप से करना जरूरी था। सिंचाई के लिए कई पद्धतियां अपनाई गई थी। कुछ इलाकों में कुएं खोदे गए थे, नहर बनाई गई थी, कुएं खोदे गए थे, कृत्रिम रूप से सिंचाई की जाती थी। कुछ अन्य जगहों में बारिश पर भी लोगों को एक मतलब कि उस बारिश पर भी निर्भर रहना पड़ता था। बारिश के पानी को इकट्ठा किया जाता था विशाल सरोवर में, इसलिए सरोवर भी बनवाए जाते थे। निष्कर्ष यहाँ पर निकला सिंचाई के लिए, जो कि तमिलनाडु की बात करूं या दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंशों में जो सिंचाई की प्रथा थी, उसमें आपके कुएं आ जाएंगे, कुएं खोदे जाते थे, बारिश का पानी इकट्ठा किया जाता था, कृत्रिम रूप से सिंचाई की जाती थी, नहर के माध्यम से सिंचाई की जाती थी। यही आपके स्रोत थे सिंचाई करने के। आगे यहाँ पर बात की गई, एक चोल कांस्य प्रतिमा आपकी यहाँ पर दर्शाई गई है। यह जो चित्र है आपका, यह एक तमिलनाडु का जलद्वार यानी कि हौज का यहाँ पर चित्र दर्शाया गया है, तमिलनाडु का एक हौज का चित्र। ठीक है, तो ये आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण आपके लिए है स्मरण रहे कि सिंचाई के काम की योजना की जरूरत होती थी, जैसे श्रम और संसाधनों को व्यवस्थित करना, इन कामों की देखरेख करना और तय करना कि पानी बंटवारा कैसे किया जाए। ज़्यादातर नए शासकों के साथ ही साथ गांव में रहने वाले लोगों ने इन गतिविधियों में सक्रिय रूप से दिलचस्पी दिखलाई थी। किसमें? सिंचाई के परियोजनाओं में काम करने में। आगे यहाँ पर बात की गई है साम्राज्य का प्रशासन, बड़ी महत्वपूर्ण लाइन मैंने यहाँ पर हाईलाइट की है और यहीं से एग्जामिनर ने क्वेश्चन भी आप सभी से पूछा है। प्रशासन किस प्रकार संगठित था? किसानों की बस्तियों को उर कहते थे। किसानों की बस्तियां क्या कहलाती थी? उर कहलाती थी।
सिंचित खेती के साथ बहुत समृद्ध होती गई। इस तरह के गांव के समूह को नाडु कहा जाता था। साम्राज्य का जो प्रशासन था, मैं बात करूं बस्ती की, किसकी? जो बस्तियां थीं गांव की या किसानों की, उनको तो उर कहते थे। जो गांव का समूह था, क्या था? जो गांव का समूह था, ग्रुप ऑफ विलेज जो था, उसको कहते थे नाडु। दो शब्द यहाँ पर कंप्लीट कर लीजिएगा, नाडु और उर। आगे बताया गया है ग्राम परिषद नाडु न्याय न्याय करने और कर वसूलने जैसे प्रशासनीय जो कार्य करते थे। नाडु का कार्य क्या था? न्याय दिलाना था। गांव का कार्य क्या था? गांव का मतलब समूह का काम क्या था? न्याय दिलाना, कर वसूलना, इनका प्रमुख काम था। आगे बात की गई धनी किसानों को केंद्रीय चोल सरकार की देखरेख में नाडु के कामकाज में अच्छा खासा नियंत्रण हासिल करना था। उनमें से कई धनी भूस्वामियों को चोल राजाओं ने सम्मान के रूप में मुवेद बेलम यानी कि तीन राजाओं को अपनी सेवाएं प्रदान करने बेलन या किसान अरैयार प्रधान जैसी उपाधियां दी। उन्हें केंद्र में महत्वपूर्ण राजकीय पद भी सौंपे गए। यहाँ पर जो मैंने आपको बताया किसानों की बस्तियों को उर कहते थे, क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आइए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन करवाता हूँ। एग्जाम में क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा गया है, प्राचीन तमिलनाडु में किसकी बस्तियों को उर कहते थे? यानी कि मैं बात करता हूं दक्षिण भारत की, किसकी बस्तियों को उर कहा जाता था? किसानों की बस्तियों को, यानी कि खेतीहरों या किसानों की बस्तियों को उर कहते थे। गांव के समूह को क्या कहते थे? गांव के जो समूह थे, गांव के समूह को क्या कहते थे? नाडु कहते थे। क्या कहते थे? नाडु कहते थे। किस लिए नाडु होते थे? गांव में न्याय दिलाने के लिए और कर वसूलने के लिए आपके नाडु हुआ करते थे। आगे कुछ महत्वपूर्ण चीजें यहाँ पर बताई गई हैं, ठीक है, वो यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण है, आप इन चीजों को रट भी सकते हैं। यहाँ पर इसलिए मैंने लिख दिया है रट लो, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं। यहाँ पर भूमि के प्रकार, ठीक है, चोल अभिलेखों में भूमि की विभिन्न कोटियों का उल्लेख मिलता है। बेलन वगाई, गैर ब्राह्मण किसान भूमि की भूमि को क्या कहते थे? ठीक है, उसको कहते थे बेलन वगाई। ब्राह्मणों को उपहार में दी जाने वाली भूमि आपकी थी ब्रह्मदेय। बड़ी महत्वपूर्ण है लाइनें जो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, एक बार और आप सुन लीजिएगा। गैर जो ब्राह्मण ना हो, जो ब्राह्मण की जाति में ना हो, उस उस भूमि को कहते थे बेलन वगाई। ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि को कहते थे ब्रह्मदेय। आगे बताया गया है किसी विद्यालय के रख रखाव के लिए जो भूमि दी जाती थी उसको कहते थे साला भोग। क्या कहते थे? साला भोग कहते थे। मंदिर को उपहार में दी गई भूमि को कहते थे देवदान या तिरुनम कट्टनी, ठीक है। और जैन संस्थानों में दी गई भूमि को कहते थे पल्लीचद्दम। क्या कहते थे? पल्लीचंदम। ठीक है, तो आप लोग यहाँ पर समझिएगा, ब्राह्मणों वाली भूमि ब्रह्मदेय और स्कूल या विद्यालय के रखरखाव के लिए शाला भोग, मंदिर में देवदान, जैन के लिए पल्लीचद्दम। ठीक है, तो यहाँ से क्वेश्चन भी एग्जाम में बन चुका है। क्वेश्चन सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर करवा देता हूँ। आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा गया था, जैसा कि चोल अभिलेख में उल्लिखित है कि ब्रह्मदेय उपहार में दी गई भूमि वह निम्नलिखित में से किसको दी जाती थी। ब्रह्मदेय मैंने अभी आपको बताया ब्राह्मणों को दी जाती थी। जैन को आप जानते ही हैं, वो आपके चोल भाषा में आपको बताया गया। स्कूलों के लिए आपकी शाला भोग, कौन सी भूमि? शाला भोग आपकी भूमि हुआ करती थी। मंदिरों के लिए देवदान भूमि के नाम से उसे जाना जाता था। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुके हैं। सामाजिक अध्ययन, सामाजिक विज्ञान, जो कि पार्ट थर्ड में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसका इकतीस नंबर का ही क्वेश्चन वहां से डायरेक्ट उठा लिया एग्जामिनर ने। अगर आप लोगों ने यहाँ तक इस वीडियो को देख लिया है, अभी आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। क्या कमेंट करेंगे? आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। क्या करिएगा? ब्रह्मदेय। सभी लोग ब्रह्मदेय इसमें लिख देंगे, मुझे पता चल जाएगा कि मेरे स्टूडेंट ने इस वीडियो को यहाँ तक वॉच कर लिया है। अब बात करते हैं आगे की। आगे यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर बताई गई हैं, जैसे कि हमने देखा कि ब्राह्मणों को समय समय पर भूमि अनुदान या ब्रह्मदेय प्राप्त किया जाता था, यानी कि ब्राह्मणों को जो भूमि दी जाती थी उसको ब्रह्मदेय कहते थे। परिणाम स्वरूप कावेरी घाटी और दक्षिण भारत के दूसरे हिस्सों में ढेरों ब्राह्मण बस्तियां अस्तित्व में आ गईं। ब्राह्मणों के लिए भूमि दी जाने लगी, ब्राह्मण को बसाया जाने लगा। इस कारण तमाम परिणाम स्वरूप कावेरी घाटी का जो मैदान है, दक्षिण भारत के दूसरे हिस्से के जो मैदान है, वहाँ पर ढेरों ब्राह्मणों की बस्तियां अस्तित्व में आ चुकी थीं। आगे यहाँ पर बताया गया है, प्रत्येक ब्रह्मदेय की देखरेख प्रमुख ब्राह्मण भूस्वामियों की एक सभा द्वारा की जाती थी। इन जो बस्तियां थी ब्राह्मणों की, इनकी देखरेख कौन करता था? बड़ा वाला जो ब्राह्मण था, बड़ा भूस्वामी ब्राह्मण था, ठीक है, वही इनकी देखरेख भी करता था। ये सभाएं बहुत कुशलतापूर्वक काम करती थी। इनके निर्णय शिलालेखों में प्रायः मंदिरों की पत्थर की दीवारों पर ब्यौरे दर्ज किए जाते थे। नगरम के नाम से ज्ञात व्यापारियों के संघ भी अक्सर शहरों में प्रशासनिक कार्य संपादित किया करते थे। आगे यहाँ पर एक चीज आपको बताई गई है, तमिलनाडु के चिंगलपुट जिले के उत्तर मेरूर से प्राप्त अभिलेख में इस बात का विस्तार बताया गया है, का क्या बताया गया है कि ब्राह्मणों की सभा का संगठन कैसा था। सिंचाई के कामकाज, बाग बगीचे, मंदिरों इत्यादि की देखरेख के लिए सभा में विभिन्न समितियां होती थीं। इनमें सदस्यता के लिए जो लोग योग्य थे उनके नाम तालपत्र के छोटे टिकटों पर लिखे जाते थे।
और मिट्टी के बर्तन में रख दिए जाते थे। किसी लड़के को हर समिति के लिए एक के बाद एक टिकट निकालने के लिए कहा जाता था। आगे यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको बताई गई हैं, वो यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण अभिलेख से संबंधित कुछ चीज़ें हैं। यहाँ से क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। इसको जानने से पहले मैं आप लोगों को आगे यहाँ पर बता दूंगा, ठीक है, आगे यहाँ पर मैं आप लोगों को बाद में बता दूंगा। सबसे पहले आप इस चीज़ को यहाँ पर समझिएगा, अभिलेख और सामग्री के बारे में, ठीक है। उत्तर मेरूर अभिलेख के अनुसार सभा की सदस्यता यानी कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या थी उत्तर मेरू अभिलेख में, मतलब उसमें सम्मिलित सभा में होने के लिए। यहाँ पर बताया गया है कि सभा की सदस्यता के लिए इच्छुक लोगों को ऐसी भूमि का स्वामी होना चाहिए जहां से भू राजस्व वसूला जाता हो, उसके पास अपना घर भी होना चाहिए, उसकी उम्र 35 से 70 के बीच में होनी चाहिए, उम्र भी बताएगी 35 से 70 के बीच में होनी चाहिए। उन्हें वेदों का भी ज्ञान होना चाहिए। किसका ज्ञान होना चाहिए? वेदों का भी यहाँ पर ज्ञान होना चाहिए। और आगे बात की गई है उन्हें प्रशासनिक मामलों की अच्छी जानकारी भी होनी चाहिए, ईमानदार भी होना चाहिए, ठीक है, ईमानदार भी होना चाहिए। और कोई पिछले 3 सालों में किसी समिति का सदस्य रहा हो तो वह किसी और समिति का सदस्य नहीं बन सकता अगर पिछले 3 सालों से रहा हो, ठीक है। ये आपके लिए महत्वपूर्ण थी, और कुछ महत्वपूर्ण नहीं है, ये आपकी ये महत्वपूर्ण थी। भू राजस्व वसूला जाता हो, घर भी होना चाहिए, 35 से 70 के बीच में आयु होनी चाहिए, वेदों का ज्ञान भी होना चाहिए। किसको होना चाहिए, किस लिए होना चाहिए, आप समझ रहे हैं या नहीं समझ पा रहे हैं? ये उत्तर मेरू अभिलेख में के अनुसार इनकी सभा की जो सदस्यता थी उनके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताई गई वो यहाँ पर बताई गई। क्वेश्चन भी यहाँ से पूछा गया है उम्र से संबंधित। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन करवाता हूँ। एग्जाम में क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा गया था कि चोल साम्राज्य में सभा का सदस्य बनने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शर्त नहीं थी, यानी कि गलत कथन यहाँ पर आपको पहचानना है। उनकी उम्र 25 से 70 के बीच में होनी चाहिए थी, गलत हो जाएगा, मैंने अभी आपको बताया 35 से 70 के बीच में होनी चाहिए, बस राइट जवाब आपका एक ही यहाँ पर हो जाएगा। उनके पास घर होना चाहिए, सही बात है। उन्हें वेदों का भी ज्ञान होना चाहिए, उन्हें भूमि का स्वामी होना चाहिए जहाँ से भी भू राजस्व वसूला जाता है, सही हो जाएगा। लेकिन ऑप्शन ए यहाँ पर गलत हो जाएगा, वही यहाँ पर इसका राइट जवाब यहाँ पर हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर साफ तौर पर देख सकते हैं उनकी उम्र कितनी बताएगी, 35 से 70 बताएगी, वहां पर दिया गया है 25 से 70, इसलिए यहाँ पर गलत हो चुका है। आगे मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। आगे यहाँ पर आपकी कुछ नहीं दिया गया, यानी कि चैप्टर आपका यहाँ पर समाप्त हो चुका है। जोड़े मिलान से संबंधित क्वेश्चन यहाँ से ये भी आपके एग्जाम में बन चुका है, जो कि NCERT का यहाँ पर क्वेश्चन बताया गया। गुर्जर प्रतिहार आपका कहाँ है? ये आपके गुजरात और राजस्थान वाले इलाके में है। राष्ट्रकूट आपका कहाँ पर है? ये राष्ट्रकूट आपका पड़ता कहाँ पर है? ये आपका पड़ता है दोस्तों पश्चिमी दक्कन में। कहाँ पर? ये आपका पड़ता है पश्चिमी दक्कन में। राष्ट्रकूट आपका है पश्चिमी दक्कन में। पाल आप लोग जानते हैं बंगाल में। कहाँ पर? पूरब के इलाके में बंगाल है। और चोल जो है आपका ये है आपके तमिलनाडु में। यहाँ पर जो आपका मिलान दिया गया है ये यहाँ पर गलत दिया गया है। मैं आपको एक बार और यहाँ पर समझा देता हूँ। गुर्जर प्रतिहार ये आपके गुजरात वाले इलाके में हो जाएंगे और राजस्थान वाले इलाके यहाँ पर आपके ये हो जाएंगे। चोल आप लोग जानते हैं तमिलनाडु में हो जाएंगे, पाल आपके पूरब यानी कि बंगाल में ये हो जाएंगे, ठीक है। और राष्ट्रकूट ये पश्चिमी दक्कन में हो जाएंगे, ठीक है। कुछ शब्द यहाँ पर दिए गए, सामंत बड़े भूस्वामी थे, मंदिर आप लोग जानते हैं नाडु गांव के समूह को कहते थे। एक बार और मैं इन सभी क्वेश्चन को करवा देता हूँ। क्वेश्चन कहता है कि दांती दुर्ग जिसने हिरण्यगर्भ नामक एक अनुष्ठान किया था वह आपका था राष्ट्रकूट प्रधान, जिसने राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी दंती दुर्ग, जिसने कौन सा आपका अनुष्ठान किया था? हिरण्यगर्भ नामक अनुष्ठान से व्यक्ति क्षत्रिय तत्व प्राप्त कर लेता था। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर? अगला क्वेश्चन है कि कन्नौज पर लंबे समय तक त्रिपक्षीय संघर्ष किन तीन राजवंशों के बीच में चला था? ये पाल, राष्ट्रकूट और गुर्जर प्रतिहार के बीच में चला था। ये कन्नौज को अपना नियंत्रण, मतलब कि उन पर नियंत्रण करना चाहते थे कन्नौज पर, ये पाल और राष्ट्रकूट और गुर्जर प्रतिहार। कन्नौज जो है आपके गंगा घाटी, गंगा घाटी के मैदान में स्थित एक क्षेत्र है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आइएगा, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। सातवीं शताब्दी में बड़े भूस्वामी और योद्धा सरदार विभिन्न क्षेत्रों में किस नाम से जाने जाते थे? अभी मैंने आपको बताया था, ये सामंत के नाम से जाने जाते थे। जो राजा हुआ करता था, राजा बड़े भूस्वामी या योद्धा सरदार को क्या कहता था? सामंत कहता था। और जो ये बड़े भूस्वामी या योद्धा सरदार थे, ये खुद को खुद को घोषित कर लेते थे। खुद को क्या घोषित कर लेते थे? महासामंत या महामंडलेश्वर खुद को घोषित कर लेते थे। राइट जवाब यहाँ पर आपका ऑप्शन फोर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से राजवंशों किसके समय में बेटी कर नगद की बजाय जबरन वसूला जाता था? ये आपका था चोल वंश में। ये जो कर था खजूर या ताड़ के पेड़ पर चढ़ने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली सीढ़ियों पर कर लगाया जाता, पारिवारिक रूप से संपत्ति पर कर ये लगाया जाता था, ठीक है। आगे यहाँ पर बताया गया है, अगला क्वेश्चन क्या है, तमिलनाडु में जो कि किस वस्तुओं को उर कहा जाता था? किसानों और खेतीहरों की बस्तियों को ही उर कहा जाता था। अगला क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया था चोल साम्राज्य के मंदिर से कथन के रूप में। चोल मंदिर धार्मिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक जीवन के केंद्र माने गए हैं।
ये जो आपके मंदिर हैं ये पूजा आराधना के अतिरिक्त ये धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक के जीवन केंद्र थे। कथन भी है कि चोल कांस्य प्रतिमा देवी देवताओं की थी और कुछ भक्तों की भी थी। दोनों यहाँ पर राइट होंगे और सही हो जाएंगे दोनों कथन। ठीक है, यहाँ पर राइट जवाब आपका ऑप्शन इसका थर्ड यहाँ पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, इसी वर्ष आपके एग्जाम 2024 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन जो ये क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ ये अगले चैप्टर से संबंधित है। पेरिया पूर्णम एक तमिल कृति है जो कि साधारण पुरुषों और महिलाओं के बारे में जानकारी प्रदान करती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है, एलोरा की जो गुफा का भित्ति चित्र है जिसमें विष्णु को नरसिंह के रूप में दर्शाया गया है, ये किस काल की कृति है? ये आपकी राष्ट्रकूट काल की कृति है। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पर बताया गया है क्या है कि करीब 1800 साल पहले एक प्रसिद्ध तमिल जो महाकाव्य कृति है, मतलब कि हम आपको यहाँ पर तमिल के बारे में भी बता देते हैं और चोल के बारे में भी पूरी जानकारी यहाँ पर आपको प्रदान कर देते हैं। ठीक है, तो इसलिए मैंने सभी क्वेश्चन को यहाँ पर सिलेक्ट किया है। कौन सी रचना यहाँ पर बताएगी? काव्य शिलपद्दिकारम, शिलपद्दिकारम जो है ये है आपकी इलांगों की रचना, इलांगों की है महाकाव्य की एक रचना है। अगला क्वेश्चन ये है कि जो जैसा कि चोल अभिलेख में अभिलेखित है कि ब्रह्मदेव उपहार में दी गई भूमि जो कि ब्राह्मणों को दी जाती थी, ब्रह्मदेव मंदिर में आपकी कौन सी दी जाती थी? देवदान भूमि थी मंदिर के लिए। ठीक है, देवदान भूमि। और स्कूलों के लिए साला भोग, स्कूलों के लिए कौन सी भूमि? साला भोग आपकी थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है जो एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है, मैं इसको भी यहाँ पर करवा देता हूँ। रामपुरवा में मिला एक उत्कृष्ट पोलिस वाले पत्थर पर बना सांड जिसमें अब राष्ट्रपति भवन में रखा गया है, इनमें से किस काल शासन काल के दौरान बनाया गया था? ये है मौर्य काल के दौरान आपका बनाया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, ये क्वेश्चन भी यहाँ पर महत्वपूर्ण है। संगम कविताओं में किन तीन राजवंशों को मुवेंदर कहा गया? चोल, चेर, पांड्य, क्योंकि ये दक्षिण भारत में इस इलाके में आपके पड़ते हैं। चोल और चेर और पांड्य जैसे सरदारियों का उदय हुआ था, जिनको सम्मिलित रूप से संगम कविताओं में मुवेंदर कहा जाता है, इसलिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, अगला क्या है यहाँ पर, अगला आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से राजवंशों में किसने अपने अभिलेखों में मलयालम भाषा एवं लिपि का प्रयोग किया? किस भाषा का? मलयालम और भाषा लिपि का प्रयोग किया। ये है आपकी चेर, चेर जो कि दक्षिण भारत का एक राजवंश है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, कहता है कि चोल मंदिर से संबंधित है।
मंदिर में प्राय अपने आसपास विकसित होने वाली केवल ग्रामीण बस्तियों को केंद्र बन गए, केवल ग्रामीण की नहीं बने, इसलिए ये तो गलत हो जाएगा। जनसाधारण द्वारा दी गई भूमि चोल से मंदिर संपन्न हो गए, जनसाधारण से से नहीं हुआ है, ठीक है। इसमें व्यापारी वर्ग थी भी था, किसान भी थे, पशुपालक भी थे, यानी कि सभी लोगों से कर वसूला जाता था, उसी से मंदिर निर्माण कराए जाते थे, ये भी गलत हो जाएगा। चोल मंदिर धार्मिक, सामाजिक और सांस्कृतिक के जीवन बिंदु थे, राइट हो जाएगा। लौह प्रतिमाओं का इसमें प्रयोग नहीं किया गया, जबकि कांस्य प्रतिमाओं का इसमें प्रयोग किया गया है, इसलिए ये भी गलत होगा। बचा कौन सा सही? बचा आपका यहाँ पर थर्ड, वही यहाँ पर इसका राइट जवाब यहाँ पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि कौन था? बाणभट्ट था। उसने हर्षचरित नामक रचना की जो कि आपकी संस्कृत में थी। किसमें थी? संस्कृत में थी। ये कुछ हटके सवाल है, लेकिन ये आपको अगले टॉपिक में मैं सभी चीज़ें यहाँ पर बता दूंगा, ठीक है। लेकिन अतिरिक्त के रूप में मैं आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें प्रदान करना चाहता हूँ। कुछ आरंभिक हिंदू मंदिर थे जिसमें एक हॉल होता था जहाँ लोग इकट्ठा होते थे, जिसे मंडप कहते थे, मंडप कहते थे, ठीक है। अगला क्या है आपका? अगला है चोल साम्राज्य में सभा का सदस्य बनने के लिए कौन सी शर्त नहीं है, नहीं जुड़ा है यहाँ पर। इनकी उम्र 25 से 70 वर्ष होनी चाहिए, 25 नहीं 35 से 70 वर्ष में होनी चाहिए। गलत होगा, गलत ही पहचान की, मतलब कि गलत ही आपको यहाँ पर बताना था, इसलिए ऑप्शन एक यहाँ पर सही होगा। इनके पास घर भी होना चाहिए, वेदों का ज्ञान होना चाहिए, भूराज्य भी वसूला जाता हो, ठीक है। ऑप्शन ए गलत है, जो कि यहाँ पर यही आपका सही हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आइएगा। अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पर बताता हूं मैं। गर्भगृह कुछ आरंभिक यानी कि प्रारंभिक हिंदू मंदिर का सबसे महत्वपूर्ण था, किसका भाग था? यहाँ पर जो आपका गर्भगृह है यहीं पर आपके मुख्य देवी देवता की मूर्ति रखी जाती थी, बस इतना आपको यहाँ पर समझना था। एक और यहाँ पर क्वेश्चन है, मनीग्राम और नॉन देसी मणिग्राम है, यहाँ पर क्या है? मणिग्राम, मणिग्राम और नॉन देसी निम्नलिखित में से क्या थे? ये आपके दक्षिण भारत के प्रसिद्ध व्यापार संघ थे। क्वेश्चन आप लोगों के लिए यहीं तक थे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद और वीडियो में एक प्यारा सा कमेंट भी करिएगा। जय हिंद, जय भारत।